आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आपके एमआई या फिर Redmi फ़ोन में व्हाट्सअप से वीडियो कॉल नहीं लग रहा है, व्हाट्सअप से वीडियो कॉल नहीं हो रहा है, तो ये प्रॉब्लम कैसे ठीक करें। तो यहाँ पे अगर आपको वीडियो कॉल करने पर किसी भी टाइप की प्रॉब्लम एरर आ रही है तो इसके लिए आप अपने फ़ोन में व्हाट्सएप से बाहर आइए। उसके बाद अपने फ़ोन की सेटिंग्स ओपन करिए। फ़ोन की सेटिंग्स ओपन करने के बाद नीचे आइए। नीचे आने के बाद ऐप्स आएगा, इस पर क्लिक करिए। उसके बाद अब मैनेज ऐप्स आएगा या फिर ऐप मैनेजर आएगा या फिर ऐप मैनेजमेंट आएगा। तो इन तीनों में से किसी एक नाम से आपके फ़ोन में आ सकता है। तो इस पर क्लिक करिए और इसे ओपन करिए। तो अब इसे ओपन करने के बाद यहाँ पे आपके फ़ोन के सारे ऐप आ रहे हैं। तो यहाँ पे आने के बाद आप नीचे स्क्रॉल करिए। नीचे आने के बाद आएगा इस तरीके से व्हाट्सएप। तो यहाँ पे आप व्हाट्सएप पे क्लिक करिए। व्हाट्सएप पे क्लिक करने के बाद अब ऐसा पेज आएगा, नीचे फोर्स स्टॉप आएगा, इस पर क्लिक करिए। उसके बाद ओके करिए। अब यहाँ पे ऐप परमिशंस आएगा या फिर ऐप परमिशन आएगा, तो इस पर क्लिक करिए। ऐप परमिशन पे क्लिक करने के बाद ऊपर आएगा अलाउड, नीचे not allowed आएगा। Not allowed में आएगा कैमरा, तो कैमरा पे क्लिक करिए। उसके बाद allow only while using the app आएगा, इस पर क्लिक करिए। इसे सेलेक्ट करने के बाद बैक आइए। अब नीचे माइक्रोफोन पे क्लिक करिए। उसके बाद allow only while using the app आएगा, इस पर क्लिक करिए और इसे सेलेक्ट करने के बाद बैक आइए। तो यहाँ पे कैमरा और माइक्रोफोन की परमिशन ऑन करने के बाद यहाँ से बाहर आ जाइए। उसके बाद अपने फ़ोन में प्ले स्टोर ओपन करिए। अब ऊपर सर्च करिए व्हाट्सएप, उसके बाद चेक करिए अगर व्हाट्सएप में कोई अपडेट आया है यहाँ से, तो व्हाट्सएप को अपडेट करिए। और उसके बाद अब चेक करिए व्हाट्सएप से वीडियो कॉल लग रहा है। और इससे पहले आप अपने फ़ोन को एक बार रीस्टार्ट यानी कि बंद करके चालू ज़रूर करें। तो अगर आपको वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें।